जैने दोस्तों कैसे आप लोगों मीद है आप सब बहुत अच्छा सुरूंगे स्वागा थे आपका बहुत ही खास वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम अवदी पिस्वी दिया ले आपके डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवदी निवस्ती के एक बहुत ही इंपॉर्ट आप से सवाल क्या पूछा गया है तो आप से कुछ इस प्रकार से सवाल पूछा गया था कि आपको क्या करना है आपको यहाप फाइंड आउट करना है कोई efficient of correlation कोई efficient of correlation यहापे आपको find out करना है हिंदिक में अगर हम बात करें तो आपको यहाँ पे निकालना है सह संबंद गुड़ा है और rank difference method से आपको यह निकालना है तो इस method से कैसे यह निकालते हैं आईए इस वीडियो में हम discuss करते हैं और देखते हैं कि कैसी इस तरीके के question को आप solve करेंगे अगर आपसे exams में पूछता है तो ठीक है तो सुरू करें इस वीडियो को बिना किसी देरी के आईए तो फिर बिना किसी देरी के दोस्तो इस वीडियो को हम सुरू करते हैं और हम निकालते हैं rank difference method बिना किसी देरी के चरिए यह formula था बच्चो यह जो आपके screen पर दिखाई दे रहा है यह हमारा formula है इसी formula से rank difference method निकलेगा इसको कहते हैं the spearman's rank correlation coefficient का formula ओके अब इसमें आप देखेंगे n, n क्या है और sigma d square क्या है इसको बस समझना है तो आई इसको समझते हैं और सवाल को हल करते हैं n क्या है बच्चो न आपका यह है कि इसमें total कितने numbers दिये गए हैं जैसे आप अपके सवाल में देखेंगे आपके यहाँ पे क्या दिया गया है गणीत में प्राप्तांग और हिंदी में प्राप्तांग आपके कुछ विद्यारती हैं कितने विद्यारती हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस आपके total 10 student हैं इन 10 student के प्राप्तांग यहाँ पे दिये गए, score दिया गया है math में और हिंदी में ठीक है तो यह जो numbers है न, n is equals to 10 n के 10 हो गया यहाँ पे अब जो इसमें number पाए हैं इनको आपको rank देना है तो जब सबसे ज़्यादा पाएगा वो topper होगा उसको rank 1 दे देंगे उससे कम वाले को rank 2 देंगे उससे कम वाले को rank 3 देंगे, ठीक है तो आब आईए, शुरू करते हैं इस सवाल को हल करना और हम यहाँ पे rank देते हैं, तो आप देखें कि x में, x में सबसे ज़्यादा number किसका है सबसे ज़्यादा number 75 का है, ठीक है, तो 75 को हमने यहाँ पर rank देना है, rank कितना होगा 75 का, आईए ज़रू, इसको rank दे देते हैं 75 को हमने rank 1 दे दिया, क्योंकि यह सबसे ज़्यादा है, तो इसको rank 1 दे दिया 75 से थोड़ा सा कम किसका है, 72 का, तो हमने इसको rank 2 दे दिया 72 से थोड़ा सा कम किसका है, 70 का, तो हमने इसको rank 3 दे दिया और 70 से थोड़ा सा कम किसका है, 68 का, तो हमने इसको rank 4 दे दिया 67 से कम यहाँ पे बच्चो 67 से कम यहाँ पे क्या होगा 67 से कम 65 है तो हमने यहाँ पे इसको 6 रैंक दे दिया ठीक है सब रैंक देना है ठीक है चली 65 से कम क्या है 65 से कम यहाँ पे 63 है तो हमने इसको कितना रैंक दे दिया हमने इसको 7 रैंक दे दिया और सब से कम 55 है थो हमने इसको 10 rank दे लिया तो आप दे लिया थो आप पहल एक उसी तर्यकेसे आपको दूसरे वाले को rank देना rank टू अब इसमें सबसे ज़्यादा किस काュ नंबर है इसमें ज़्यादा नंबर देखेंगे 65 वाले का है तो आम इसको वन रैंक दे ग consistently समस्या कोई समस्य नहीं 65 से कम 63 तो हमने इसको 2 रेंक दे दिया 63 से कम क्या है 62 है तो इसको 3 रेंक दे दिया 62 से कम क्या 61 है तो हमने इसको 4 रेंक दे दिया 60 को हमने 5 रेंक दे दिया और 60 60 और 58 58 को हमने यहाँ पर 6 रेंक दे दिया 57 को हमने 7 रेंक दे दिया और 57 से थोड़ा कम क्या है 57 से कम थोड़ा 55 है हम इसको 8 रैंक दे दिया 53 को हमने 9 रैंक दे दिया और 50 को हमने 10 रैंक दे दिया जो सबसे ज़्यादा होगा उसका rank 1, उससे कम rank 2, उससे कम rank 3, उससे कम rank 4, इस तरीके से आपने rank दे दिया, अब जब rank दे दिया तो फिर सवाल में कुछ नहीं बचा, आपको इन दोनों rank को आपस में घाटा देना है, आपको minus कर देना है, 8 minus 4, 8 में से 4 गया, 4, 3 में से 9 गया, minus 6, 6 minus 5, 1, 9 minus 1, 8, 4 minus 6, कितना होगा, 4 minus 6, minus 2, 2 minus 8, minus 6, 10 minus 3, 7, 5 minus 7, minus 2, 1 minus 10, minus 9, और 7 minus 2, 7 minus 2 करेंगे तो यह जगा 5, अब जो आपने difference किया है, उसको बस square कर जी, square करता ही, आपका question यहां पर solve हो जाता है, 4 का square आपका 16 होगा 6 का square 36 होगा 1 का square 1 8 का square 64 2 का square होगा 4 6 का square होगा 36 और 7 का square होगा 49 2 का square होगा 4 और यह 9 है 9 का square होगा 81 और 5 का square कितना होगा 5 का square होगा 25 ठीक है अब इसको आपस में क्या करने है आपको add कर देना है अब जो add करेंगे वो होगा sigma d square sigma का मतलब sum of d square यह जो d square है इन सब को sum कर लेना है तो जब आप इन सब को sum करेंगे बच्चों इन सब को जोडेंगे तो आपकी value आएगे कितनी value आएगे आपको 316 समझे आ गया अब इसको इस formula पर रख लीचे formula क्या है आपका 1 minus 6 into sigma d square sigma d square कितना है 316 ठीक है divided by n, n कितना है 10 10 का square minus 1 इसको solve कर लीजिए 1 minus इसको solve करेंगे तो कितना होगा 6 6 जा 36 का 6, carry 3, 6 3 9, 6 3 के 18 ठीक है इसको solve करेंगे तो 10 इसका square minus 1 100 में से 99 99 गुने 10 990 कोई समस्या कोई समस्या ने इसको solve कर लीजिए 990 minus 1896 divided by 990 इसको solve करेंगे बच्चों यह होगा minus 0.9 यह इसकी value कितने आए कि minus 0.9 आएगी तो यहां आप देखेंगे आपका coefficient of correlation यहापे निकल गया ठीक है आपको और कुछ नहीं करना है coefficient of correlation आपको यहीं तक निकालना था जो आपने निकाल दिया है लेकिन आपके सवाल में यह बस एक छोटा सा बात यहां पर कहते रहा है कि ग्याद कीजिए और परिडाम की व्याख्या करें तो परिडाम की व्याख्या का क्या मतलब होता है बच्चों परिडाम की व्याख्या ऐसे करते हैं जैसे मैं आपको बता देता हूँ देखिए यह जो भी आपने coefficient of correlation निकाला है ना इसकी वास्तविक्ता है वास्तविक्ता क्या है वास्तविक्ता यह है बच्चों कि इसकी जो value होगी वो value हमेशा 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 माइनस वन से ज्यादा होगी और प्लस वन से कम होगी इसी के बीच में वो value रहेगी ठीक है जीरो भी हो सकता है ठीक है तो इसके व्याख्या ऐसे करते हैं अगर माइनस में आता है तो कह देंगे रिडातमक सह संबंद है negative correlation है अगर positive में आता है तो positive correlation है धनातमक सह संबंद है अगर सुनने आता है तो सुन ये सह संबंद है zero coefficient of correlation है बस यही आपको लिख देना है तो हमें जो answer मिला था हमें जो अभी इस questions का answer मिला था वो क्या है वई वो हमारा यहाँ पे minus में है तो minus में है का मतलब इन दिनों की इन दोनों की भी रिरातमक सह संबंद गुडांक है बस काम खतम आपका 10 नंबर यहाँ पे confirm हो जाता है अब आईए मैं आपको एक और 10 नंबर नहीं यह 15 नंबर में पूछा गया था यहाद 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 देजीगा आपको कुछ नहीं करना है जो भी आपका पहले कॉलम और नहीं दूसरे को पहले में में को simply यह Leck लेना है थीक है आपने दिख लिया उसके बाद के म dé minder क्या क्ने अब आपको आवाद आपको रहंक देना है रहंक कैसे देंग जो सबसे ज्यादा होगा उसको आप rank 1 देंगे यह जो सबसे कम होगा उससे कम rank 2 इस तरीके से rank देना है फिर दूसरे subject को आपको rank देना है फिर दोनों rank को को आपस में क्या कर देना है घटा देना है ठीक है घटाने के बाद जो आएगा उसको आपने square कर लिए square करने का मतलब यह होता है कि minus heart जाए square करते ही क्या होता माइनस सारा heart जाता है और जो आपका square आता है उसको आपस में जोड लेंगे और जोडने के बाद इस formula में आप उसको रख देंगे और जैसे ही आप रखते हैं आपका यहाँ पे answer निकलकर आ जाता है और उसके बाद आप उसकी व्याक्या कर देंगे रिडातमक है तो रिडातमक सहसमद धनातमक है तो धनातमक सहसमद यही गुरांग होता है समझ में आगया कोई दिक्कत कोई समझ से आनी देखिए कभी कभी क्या होता है जैसे आप इस सवाल को देखेंगे तो अगर 60 एक बार आया है तो दुबारा इसमें 60 नहीं आया है 70 एक बार आया है तो दुबारा इसमें 70 नहीं आया है 65 दुबार इसमें 65 तो कभी कभी क्या होता है कि एक ही विसे में बच्चों के प्राप्तांग सेम हो जाते हैं, जो उनका score है न वह सेम हो जाता है, तो उसमें छोटा सा, छोटा सा उसमें एक ट्विस्ट है, उसमें छोटा सा method लगता है, उसको हम अगली वीडियो में देखेंगे, लेकिन वह भी बहुत अथान है, याद रखें, दो टाइप मुझे कमेंट में आंसर बताइए, और मुझे बताइए कि आपको समझना आया है कि नहीं है, दोस्तों इस तरीके कई बार सवाल आपसे, आवद भी सुवेदाले, आपके डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, आवद यूवस्टी के बीएड, किसमें बच्चों, बीएड पूछे जाते हैं, सेकेंड पेपर में, हाँ ये मैं बताना भूल गया, पेपर टू में आपसे अकसर ये सवाल पूछे जाते है, तो क्या आप तयार हैं इस प्रश्न के रिए, बिल्कुल जी हाँ, इस तरीके साब प्रेक्टिस करिए, बहुत अच्छा आपका मास हो जाए आप इस होमवर्क का आंसर आमें कमेंट ने के रोड़ गताएं, इसके रिच्छोट लीजिए, और मिलेंगा अगले वीडियो में, तब तक आपना खुब क्याल रखें, पढ़ते रहें, खुदा आफिस, जैन, जै भारत